और एक तिरंगा जंडा उसका नहीं या के सीने में गार दो। उस घर में घुशकर मारेंगे जिस घर से अब जल निकलेगा। वो कोख नहीं पलने देंगे जिस कोख से अब जल निकलेगा। सूरज पर है कालिक पोती किया चांद का मुख काला मानवता की हत्या का इतिहास घिनोना रच डाला। अब बंद करो ये हत्याएं वरना सीव स्वेम डरेगा तुम ही भच्छक बन बेठे तो रक्षा कौन करेगा। सभापती महोदे इस बिसे को प्राणम करने से पूर में भूत्पूर मुख ने आदिस्वम राष्टिया मानवाधिकार आयों के पुर्वा द्यक्ष मानने से के जी वाला किस्नन के उन वाक्र को उद्रिद करना चाहूंगा। जिसमें उन्होंने कहा है कि मानता को बनाए रखने के बिसे में हमारे सुरक्षावलों के विचार और भूमी का पूरी तरह से स्पस्ट है। के वल तुक्ष मान सीखता वाला वैक्तिया सोच सकता है कि सुरक्षावलों के द्वारा मानवाधिकारों के सम्मान करने से हमारे रास्टिय महत्त को खत्रा उत्पंद होगा। 10 दिसमर 1948 के सार भूमी गौस्टना पतर के अनुचे तीन तता मानवाधिकार संदक्षान आयोग 1993 के सिक्षन 2D में भी यहां असपस्ट वर्णन है कि परतेक वेक्ति को एक सम्मान पुर्वग जिनी का अधिकार है। रास्टिय मानवाधिकार आयोग के पुर्वध्यक्ष माने सिर्फ जे एस बर्मा ने इसी मंच के माध्यम से सन 2001 में यहां सपस्ट किया था कि संविधान के अनुच्छे दे किस जो जीवन निवम स्वतन दरता की गारेंटी देता है उसे अपातकालिन इस्तिती में भी निल परंतु इस्तिती आपके समक्ष है वासुदेव खुटुम्बकम एवं सर्वे बावंतु सुकिना विचार धारावाला देश जहां आज नकसल समस्याने गंभीर रूपधरन कर रखा है प्रस्ट नूटता है यह नकसली है कौन समाज के सबसे शांत सहरों से दूर जंगलों हैं महोदे आदूनी की करन के नाम पर उन गरीब आदिवास्यों की जमीनों को छिन ली गई तथा उन्हें मजबूर कर दिया बंद हुआ मजदूर बनने पर किन्तु आज उनकी अधिकारों की कोई बात तक नहीं करता मन समर्पित तन समर्पित और यह जीवन समर्पित मैं पूस्ता हूँ ए देश की धरती तुझे क्या दूँ क्यों दूँ और किसलिए ने छवार करू अपना सब कुछ तुम पर क्या इसलिए कि मुझे देश दरो जैसे सब्दों से नवाजा जाए या इसलिए कि मुझे फरजी इनकाउंटर में मार दिया जाए जी हाँ अधिक् कि ये वगेरी रास्टे सुरक्षा की बात करते हैं जब आम लोगों का कोई अधिकारी नहीं हो तो इस इसलिए में रास्टे सुरक्षा का क्या मतलब मैं पूछना चाहता हूँ नभी पक्छी साथियों से वे किस रास्टे सुरक्षा की बात करते हैं पुलिस फिरासत में अ तथा आतंकवादी करार दिया जाता है तथा ये सुरक्षा देने वाले पुजारी आईपीसी की धारा एक सथ चोबिस एक एताद गरिफ तार कर उन्हें देश द्रों का मुकदमा चलाते हैं फिर फर्जी इंकाउंटर में भी मार गिराते हैं जबकि सुनिल बत्राव नाम दि परदसन करना इस बात का दियो तक है कि हम सुरक्षावलों ने आम्स फोर्स इस्पेशल पावर एक्ट का दूरूप्यों कर नजाज फाइदा उठाया है वहां के लोगों को जवरन गरिफतार कर उसे मान सी कि हम सारे एक रूप से परतारिद किया है तथा उनकी बहु बेट करने के सकती और जरौत पढ़ने पर गोली चलाने तक कि सकती इन सुरक्षावलों को दी गई है और कितने अधिकार दिया जाए ने तो दे दो रोलेक्ट एड़ जैसा अंधा कानून और ढूनते रहो इतिहास के पन्नों पर सुतंतर तायवं समानता जैसी शब्दों को महों दे आज जरौत है चिंतन की मंतन की जागरुकता की लोगों में विस्वास जगाने की आज जरौत है सूपर थाटी जैसे संस्तानों की ताकि अपने पत्स से भटके हुए बच्चों को उचिस सिक्षा भोजन इत्यादी का परबंद कराकर उसे विकास के सही माग से जोड़ होते हुए गुरुदेव रविन्ना टेहुर की इन पंतियों के साथ मैं अपनी वानी को विराम देना चाहूंगा कि मैं जीना चाहता हूं इंसानों की फोज के बीच में मैं जीना चाहता हूं उकते सूरज की किर्णों के बीच में शुंदर्ता और सुगंद के बीच में मे कर दो है